हमारे कर्मों के लेखा जोखा यानी खाताबही को कौन देखते हैं? आज के दिन हमारे समाज में कलम न छूने की प्रथा को समझना चाहते हैं। सुप्रसिद्ध लेखिका, मिथिला पेंटिंग में दक्ष और राष्ट्रपति द्वारा सम्मानित शिक्षिका जी से मिलना चाहते हैं। अंततः भगवान श्री चित्रगुप्त महाराज के प्रति यहाँ के लोगों के आस्था विश्वास को नज़दीक से देखना और समझना चाहते हैं तो बने रहिए हमारे साथ। नमस्कार, मैं बिरजू कुमार स्वागत करते हैं आप सभी का कुशेश्वर वाला में। दोस्तों, इस वक्त हम हैं बिरौल सुपौल के आसी बंगरहट्टा में और यहाँ पर विगत सत्तर सालों से बड़े ही धूमधाम तरीके से शांति प्रिय ढंग से भगवान श्री चित्रगुप्त पूजा होता चला रहा है। तो आइए यहाँ के पूजा समिति अध्यक्ष और स्थानीय लोगों से यहाँ की भव्यता को सरलता से समझने का प्रयास करते हैं। प्रणाम सर। सर, हम चाहेंगे कि आप भूतकाल से लेकर के प्रेजेंट टाइम तक की जो भी कथा है और पूजा को लेकर के आपकी जो भावना है, राय है, उस संदर्भ में सारांश में सरलता से रखें।
ये श्री श्री एक सौ आठ श्री चित्रगुप्त पूजा समिति पचास के दशक में शुरू किया गया था हमारे गाँव में। हमारे बुजुर्गों ने किए थे, बहुत ही शिद्दत से कर रहे थे और वही पीढ़ी दर पीढ़ी कैरी होता होता आया। हमसे पहले जो सीनियर कर रहे थे उन्हीं का अनुसरण करके हम लोग प्रयास कर रहे हैं जो किया जाए। पूजा विधि विधिवत होती है। पिछले कुछ वर्षों में, पिछले कुछ दशकों में कह सकते हैं कि पूजा के साथ साथ सांस्कृतिक कार्यक्रम का भी आयोजन होता रहा है। 2015 में हम लोग स्मारिका का प्रकाशन करवाया था, फिर सत्रह में प्रकाशन हुई। पिछले बार बड़े स्तर पे बिरौल अनुमंडल में आ, कई निजी और सरकारी सरकारी संस्थान में छात्रों का क्विज कंपटीशन करवाया गया था। तो ये सब चीज़ कुछ ना कुछ होती है, सामाजिक, सांस्कृतिक, स्वास्थ्य से जुड़ी, इन सारे बिंदुओं पे हम लोग काम करते रहे हैं। ये सब बुजुर्गों का अनुसरण करके ही हम लोग कर रहे हैं और अब तक चलती आ रही है, उम्मीद है आगे भी चलेगी।
सर, ये जो मंच बना है इस संबंध में हमें बताएं।
इस पर सांस्कृतिक कार्यक्रम होगी और आप लोगों को पता होगा कि पूर्व में संस्था के द्वारा एक मिथिला पेंटिंग प्रशिक्षण का आयोजन किया गया था।
जी जी जी
उन सारे बच्चों को प्रमाण पत्र भी यहाँ से निर्गत होगी, आज होगी। इसके लिए हमारे मुख्य अतिथि रांटी मधुबनी निवासी राष्ट्रपति सम्मान से सम्मानित शिक्षिका चंदना दत्त आने की अनुमति दी। ये मैं अपने संस्था का अध्यक्ष होने के नाते अपने सारे सदस्यों की ओर से उन्हें तहे दिल से धन्यवाद देता हूँ। उन्हीं के हाथ ये प्रमाण पत्र निर्गत होगी। और साथ ही साथ आप लोग को पता होगा जो भगवान चित्रगुप्त के द्वारा कलम त्यागा गया था, दीपावली के शाम से पूज पूजा के दिन तक जो वो परंपरा आज तक हमारे चित्रांशों के द्वारा अनुसरण हो रही है, उसको हम लोग पालन करते रहे हैं।
जी जी।
तो वो क्यों ऐसा हुआ था, उनके द्वारा कलम त्यागने के पीछे क्या रहस्य था, उसी पर हम अनुमंडल के कई सारे संस्थानों के बच्चे, स्कूली बच्चे हैं, सब दस साल बारह साल के बच्चे हैं, उनके द्वारा एक मंचन होगी, एक नाटक का आयोजन होगा। यही कार्यक्रम है।
सर, मुख्य रूप से आपके समाज और भगवान श्री चित्रगुप्त महाराज के बीच एक विशेष संबंध है, हम चाहेंगे उस संबंध को आप अपने तरीके से व्याख्या करें।
निश्चित इसके पीछे तो बहुत व्यापक कहानी है, व्यापक इतिहास है, वहाँ उतना दूर उतनी गहराई में नहीं जाना चाहेंगे, बट मैं आपको कह रहा कहना चाहता हूँ कि ऐसा कहा जाता है कि हम जो कैस्ट परिवार हैं, कैस्ट में भी डिफरेंट है, नाम डिफरेंट है, बट हैं हम सब एक हैं।
जी। जी।
ये सब हम लोग उन्हीं का वंशज हैं, सारे चित्रांश भगवान चित्रगुप्त के ही वंशज हैं, ऐसा माना जाता है।
जी। जी।
और इसी धारणा को लेते हुए हम लोग सारे चित्रांश आज के दिन पूरे भारत में इस पूजा को बहुत धूमधाम से मनाते हैं, विधिवत मनाते हैं।
भगवान श्री चित्रगुप्त महाराज का व्यवसाय से क्या संबंध है, इस संबंध में कुछ बताएं।
नहीं, व्यवसाय नहीं, ऐसा कहा जाता है कि भगवान ब्रह्मा के द्वारा उन्हें इस पूरे जगत में जो भी हो रही है उसका लेखा जोखा तैयार करने का काम किया गया था, काम दिया गया था, जिसको वो करते रहे हैं।
जी।
और यही कारण है कि हम कैस्ट परिवार का भी अक्सर, अब तो थोड़ा सा परिवेश बदला है, सिचुएशन बदली है, राजनीतिक सामाजिक स्थिति में बदलाव आया है, लेकिन ऐसा हम सबों का जो पेशा है, सारे चित्रांशों का, सारे कैस्टों का, वो कलम का ही होता है।
जी।
लिखने पढ़ने से जुड़ा ही कुछ न किसी किसी न किसी प्रोफेशन में जुड़े हैं।
आपकी भूमिका इस चित्रगुप्त पूजा को लेकर के कितने सालों से रही है और वो क्या कहती है?
और मुझे उम्मीद है कि पिछले पंद्रह बीस साल से हम इसमें भाग लिए हैं, पिछले कुछ वर्षों से अध्यक्ष के पद पर भी हैं। प्रयास रही है जो आ, संस्था का उत्थान किया जाए, और संस्था के उत्थान के साथ साथ ये सबसे बड़ी बात है, हमारे सारे सदस्यों का भी यही एक ही सिंगल मोटो है कि सिर्फ पूजा के समय हम लोग उत्साहित हो जाएं या के पूजा कर दें, सांस्कृतिक कार्यक्रम कार्यक्रम कर दें, यहाँ तक सीमित नहीं रहना है। पूजा के बाद भी जितना हो सके हमारा संस्था जितना सक्षम है उसकी अपेक्षा विभिन्न क्षेत्रों में, समाज के विभिन्न क्षेत्रों में कार्य करने का प्रयास करते हैं।
यहाँ पे मंच पे लोक गायक के रूप में कौन-कौन आ रहे हैं?
आ, अपने दरभंगा ज़िला में भजन सम्राट के नाम से सुप्रसिद्ध आप सब जानते हैं, हमारे राजन जी हमेशा से आ, हमारे मंच पर रहे हैं। उनके अलावा गोपाल जी हैं, बिंदे जी हैं, ये सारे म्यूजिशियन हैं। इसके अलावा उभरते हुए सितारे हमारे प्रक्षेत्र का अंशुमन हैं, आशीष हैं, और हमारे अनुभवी सिंगर वर्सेटाइल जीनियस कह सकते हैं, अभी कार्यक्रम होगी देखेंगे आप लोग, अभय रंजन दास। और आ, भजन सम्राट राजन जी के साथ या फिर उनके संरक्षण में कह सकते हैं, गायन का प्रतिभा को बिखारने के लिए हमेशा प्रेरित रहने वाले हमारे संस्था के सदस्य मुरारी और गोपाल हैं। ये सब अपना अपना भजन से प्रयास करेंगे जो दर्शकों का आ, को आनंदित करें।
सर, हमारे माध्यम से जो भी छात्र देख रहे हैं, जो पेरेंट्स देख रहे हैं, जो समाज देख रही है, उनसे आ, क्या कुछ कहना चाहेंगे आप?
यही कहना चाहेंगे कि पूजा एक धार्मिक और वैज्ञानिक दोनों क्षेत्र से शांति स्थापित करना है। हम सबको एक जगह मिलने का अवसर मिलती है। इसी अब देखिए जो कितने सारे लोग आ रहे हैं, कितने सारे लोग सांस्कृतिक कार्यक्रम में भाग लेंगे, तो सब एक दूसरे को समझें, एक दूसरे के भावना को सम्मान करें। बस यही संदेश देना चाहते हैं।
तो दोस्तों, इस संवाद को हम यहीं पे समाप्त करते हैं और बहुत जल्द जो है सांस्कृतिक कार्यक्रम शुरू होने वाला है और वह दूसरे वीडियो में आप, दूसरे खंड में आप देख पाएंगे। तो चलिए मिलते हैं एक नए स्पेशल वीडियो में। वीडियो देखने के लिए आप सभी का तहे दिल से बहुत बहुत धन्यवाद।